बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar का उत्तराधिकारी कौन हो सकता है? क्या ये कोई अधिकारी हो सकता है rcp singh की तरह? माने rcp singh को जो उत्तराधिकारी तमाम लोग मान रहे थे वो नहीं रहे, तो अब कौन अधिकारी हो सकता है ये उत्तराधिकारी, ये आपको बताएंगे विस्तार से। इसके अलावा Anand Mohan क्यों बागी रुख अपना रहे हैं, क्यों उनके स्वर कड़े हो गए हैं NDA के प्रति, इसके पीछे क्या पॉलिटिक्स है, क्या डिमांड है, ये आपको बताएंगे। और उन दोनों विषयों पर बात करने के लिए हमारे साथ रहेंगे हमारे वरिष्ठ साथी पंकज जी। पंकज जी, बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
बिहार में एक लंबे समय से मुझे लगता है ये एक बड़ा सवाल है कि Nitish Kumar की उम्र हो रही है, तमाम बार उनके स्वास्थ्य को लेकर भी चिंताएं जताई जाती रही हैं और कुछ अपडेट्स भी आते रहे हैं उनके हेल्थ को लेकर। तो ये सवाल एक बड़ा मौजूद रहता है कि Nitish Kumar के बाद कौन नेतृत्व करेगा, Nitish Kumar के बाद JDU कौन चलाएगा। पहले एक नाम rcp singh का चलता था, पुराने बड़े अधिकारी रहे, प्रमुख सचिव रहे, करीबी रहे, नेता रहे, पर जाते जाते वो साइडलाइन हो गए बीजेपी से दोस्ती करने के बाद। अब सवाल उठता है कि कौन हो सकता है उनका उत्तराधिकारी, और जो तमाम लोग चर्चा कर रहे हैं कि इसके पीछे कोई अधिकारी हो सकता है, तो कौन है, क्या नाम है भाई पंकज जी इनका?
देखिए, आपको बता दें कि Nitish Kumar कई पैरेलल लाइन एक साथ खींचना जानते हैं और ये उनके राजनीति का ब्यूटी भी है और यही उनके राजनीति राजनीति का आधार भी है, तरीका भी।
हम्म। हम्म।
आप देखेंगे एक तरफ वो संजय झा रखते हैं, दूसरी तरफ ललन सिंह रखते थे। एक समय वो rcp singh को रखते थे तो दूसरी तरफ ललन सिंह और विजेंद्र यादव को रखते थे। तो दो लाइन वो अपने बाद खींच करके रखते हैं, कब किसको छोटा करना है और कब किसको बड़ा करना है ये बखूबी जानते हैं और इस तरह का, का पॉलिटिक्स वो करते रहे।
हम्म। जी।
अब अगर आप देखें कि लंबे समय से rcp singh, जो कि उनके बहुत ही विश्वास सिपह सलार माने जाते थे, rcp singh भी यूपी काडर के IAS ऑफिसर थे, डेपुटेशन पे बिहार आए थे, कुछ समय तक उन्होंने प्रधान सचिव के तौर पर काम किया और उसके बाद फिर वो राज्यसभा के सदस्य बनाए गए और फिर वो पार्टी के अध्यक्ष भी बनाए गए और पार्टी के जब राष्ट्रीय अध्यक्ष बने उसके बाद उन्होंने मंत्री पद स्वयं स्वीकार कर लिया।
जी। हम्म। जी। जी।
Nitish Kumar बहुत नाराज हुए और उस दौरान तक rcp singh को Nitish Kumar के बाद नंबर टू का नेता माना जाता था।
जी।
लेकिन देखिए, जैसे ही वो मंत्री बने Nitish Kumar नाराज थे। Nitish Kumar को लग रहा था कि हम ने उनकी पार्टी चाह रही थी, Nitish Kumar चाह रहे थे कि मोदी सरकार में उनको ज्यादा से ज्यादा बर्थ मिले, जबकि एक ही कैबिनेट बर्थ मिला था और rcp singh स्वयं मंत्री बन गए थे।
तो rcp singh को उसके बाद उनका राज्यसभा का टेन्योर बढ़ाया भी नहीं गया और बाद में वो पार्टी से निकल भी गए या कहिए निकाल दिए गए, बिल्कुल अलग थलग पड़ गए।
हम्म।
फिर उन्होंने बीजेपी ज्वाइन किया, nitish kumar के खिलाफ आग उगलने लगे। फिर देखिए लोकसभा चुनाव से ठीक पहले nitish kumar NDA में आ जाते हैं और rcp singh की महत्ता बीजेपी में भी खत्म हो जाती है, क्योंकि बीजेपी के लिए nitish kumar ज्यादा जरूरी बन जाते हैं, मजबूरी बन जाते हैं।
जी। हम्म।
और बीजेपी की सरकार आज के समय में है तो दो बड़ा एलाई जिसमें एक टीडीपी और एक nitish kumar हैं, तो आप समझ सकते हैं nitish kumar कितने इंपॉर्टेंट।
जी।
लंबे समय से यह बात चल रही थी कि, कि nitish kumar का उत्तराधिकारी कौन होगा। उत्तराधिकारी को लेकर के कई बार उनके बेटे के भी की भी नाम चर्चा में आई कि उनके बेटे भी उत्तराधिकारी हो सकते हैं, संभाल सकते हैं।
जी।
कुछ लोगों ने उनके बेटे के तरफ इशारा भी किया, लेकिन मनीष वर्मा एक अधिकारी हैं, उड़ीसा कैडर के IAS ऑफिसर हैं।
जी।
2012 में डेपुटेशन पर उनको बिहार बुलाया जाता है।
हम्म।
2018 तक वो अलग-अलग जिले में डीएम के पद पर कार्यरत रहते हैं और डीएम के पद पर कार्यरत रहने के बाद वो आपदा प्रबंधन के मुखिया बना दिए जाते हैं और आपदा प्रबंधन के मुखिया बनाए जाने के बाद वो JDU को लगातार बिहाइंड द कर्टेन वो हेल्प कर रहे होते हैं, उसकी नीति बना रहे होते हैं, उसके लिए योजना बना रहे होते हैं।
जी।
और मैं आपको बताऊं कि मैं खुद सिवान गया था लोकसभा चुनाव के दरमियान, और मैं जिस होटल में रुका हुआ था उस होटल में दो नेता रुके हुए थे, दो नेता कहिए, जिसमें एक लेसी सिंह थी और एक मनीष कुमार भी थे।
जी। जी।
तो वहां पर जो विजय लक्ष्मी कुशवाहा की जो जीत हुई और उसके बाद ये कहा जाने लगा कि मनीष वर्मा पहुंचे थे, लेसी सिंह पहुंची थी, कई नेता पहुंचे थे और उनको जिताने में इन लोगों ने अहम भूमिका अदा की थी। क्योंकि आपको याद होगा कि हिना साहब भी आरजेडी के बागी के तौर पर मैदान में उतर गई थी और आप देख लीजिए कि आरजेडी से अवध बिहारी चौधरी थे।
जी।
तो इसलिए जब राष्ट्रीय अधिवेशन दिल्ली में बुलाया गया था 30 जून को, और उसमें भी चर्चा बहुत जोरों पर थी कि मनीष वर्मा पार्टी में शामिल हो सकते हैं, लेकिन वैसा हुआ नहीं।
हम्म। जी।
पर अब यह कहा जा रहा है कि ये जो मनीष वर्मा है वो औपचारिक तौर पर पार्टी में अलग भूमिका निभाएंगे, दरअसल पार्टी का बहुत सारा काम देखेंगे। और चूंकि ये गृह जिले से आते हैं, nitish kumar के गृह जिले से, इनकी जाति भी वही है जो nitish kumar की है, और nitish kumar के लंबे समय से विश्वस्त सिपह सालार भी माने जाते हैं, तो इनको महत्वपूर्ण जिम्मेदारी अब औपचारिक तौर पर दी जाएगी।
जी।
अब औपचारिक तौर पर महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दिए जाने का मतलब यह कहा जा रहा है कि जो भूमिका rcp singh की थी वो भूमिका आने वाले समय में मनीष वर्मा को भी मिल सकती है।
जी।
और अब इसलिए यह चर्चा बहुत जोरों पर हो गई है कि मनीष वर्मा को अगर उस तरह की भूमिका मिलती है तो इसका मतलब बहुत साफ है कि मनीष वर्मा rcp singh की जगह ले सकते हैं।
हम्म।
अब आप ये समझिए कि संगठन को बढ़ाना, संगठन को मजबूत करना, संगठन कैसे फैले उस पर विचार करना, संगठन में अपने लोगों को प्लेस करना, विश्वस्त अधिकारी को नई जिम्मेदारी देना और 2025 के लिए पुख्ता तौर पर प्लान तैयार करना, ये सारा काम किया जाएगा और इसके लिए मनीष वर्मा इंपॉर्टेंट भूमिका में होंगे। चूंकि मनीष वर्मा पर्दे के पीछे काम कर रहे थे, उनकी चर्चा पावर कॉरिडोर में होती थी, लेकिन अब औपचारिक तौर पर यह कहा जाने लगा है कि मनीष वर्मा को जिम्मेदारी मिलने जा रही है और उनके उत्तराधिकारी क्या ये बनेंगे, क्योंकि जब rcp singh थे तो उनको लेकर के चर्चा थी।
जी।
क्योंकि देखिए एक बात बिहार की राजनीति में बिल्कुल सटीक मानी जाती है, वो ये है कि वहां पॉलिटिक्स तो जाति आधारित ही होता है ना।
हम्म। जी बिल्कुल।
Nitish Kumar के, के बाद दो बड़े नेता के तौर पर अगर आप देखें तो एक ललन सिंह और दूसरे संजय झा, पर दोनों की जाति इस तरीके की नहीं है जो JDU का आधार वोट बैंक है। JDU का आधार वोट बैंक क्या है? लव और कुश, लव कुशवाहा समाज और कुर्मी समाज। अब देखिए कि खुद nitish kumar कुर्मी समाज से आते हैं, तो उनका उत्तराधिकारी कौन बनेगा, इसकी चर्चा मनीष वर्मा के रूप में इसलिए होने लगी है क्योंकि मनीष वर्मा भी कुर्मी समाज से आते हैं, तेज तरार अधिकारी माने जाते हैं, बेहद nitish kumar के विश्वस्त माने जाते हैं और आरसीपी की तरह सिंह की तरह मैनेजमेंट करने की क्षमता भी रखते हैं।
जी।
चूंकि लंबे समय से पर्दे के पीछे रह करके ये nitish kumar के लिए काम कर रहे थे, पार्टी को मजबूत करने के लिए काम कर रहे थे, इसलिए कहा जा रहा है कि अब औपचारिक तौर पर संगठन में इनको जगह देने के बाद इनसे इनको महत्वपूर्ण भूमिका आने वाले समय में दी जाएगी और निश्चित तौर पर ये, अ, nitish kumar के उत्तराधिकारी बन सकते हैं।
हम्म।
पर देखिए बन सकते हैं, कई लोगों की चर्चा हुई है कि nitish kumar के उत्तराधिकारी कौन।
हम्म।
rcp singh को पुख्ता तौर पर माना जा रहा था, पर राष्ट्रीय अध्यक्ष बने और पार्टी से बाहर हो गए। अब देखिए ललन सिंह की भूमिका को लेकर के बहुत चर्चा थी। एक समय ऐसा आया कि ललन सिंह भी साइडलाइन हो गए, मतलब उत्तराधिकारी की भूमिका में नहीं आए।
जी।
अभी कार्यकारी अध्यक्ष संजय झा को बनाया गया और बहुत ताकतवर इनको माना जा रहा था, तो संजय झा तो अभी कार्यकारी अध्यक्ष हैं, nitish kumar के बेहद करीबी माने जाते हैं। लेकिन मनीष वर्मा का जैसे ही नाम अब ऊपर आ रहा है, उससे एक बात समझा जा रहा है कि जो nitish kumar चिर चिर परिचित अंदाज में पॉलिटिक्स करते हैं, कई रेखा वो समानांतर खींचते हैं और एक दूसरे को टेंटर हुक पे रखते हैं। उससे यह बात बहुत साफ समझ में आ जाता है कि ये नीतीश स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स है, जिसमें nitish kumar दक्ष हैं, निपुण हैं।
हम्म।
वो बेहतर तरीके से जानते हैं कि कौन से लाइन को कब बड़ा करना है, कौन से लाइन को कब छोटा रखना है और कौन से लाइन को कम वैल्यू देना, ऐसा अक्सर देखा गया है। कभी देखा गया कि अशोक चौधरी बहुत आगे हैं, कभी देखा गया विजय चौधरी बहुत आगे हैं, कभी देखा गया ललन सिंह सबसे आगे हैं, कभी देखा गया कि संजय झा सबसे आगे हैं। अब एक नाम इन नामों में और शुमार हो रहा है, वो नाम मनीष कुमार, मनीष वर्मा का है।
मनीष वर्मा।
तो चूंकि मनीष वर्मा IAS अधिकारी रहे हैं, rcp singh की तरह ही इनका बैकग्राउंड है, नालंदा से आते हैं, पर्दे के पीछे काम कर रहे थे, 2012 में बिहार डेपुटेशन पे आते हैं, 18 तक IAS पद पे काम करते हैं, आपदा प्रबंधन में मुख्य भूमिका निभाते हैं और साथ ही साथ JDU को मजबूत करने के लिए काम भी करते हैं।
आप बार बार rcp singh से कंपेयर कर रहे हैं मनीष वर्मा को, तो मेरे मन में सवाल आया कि rcp singh इतने करीबी, इतने खास रहे लंबे समय तक, अधिकारी वर्ग में एकदम उच्च पदस्थ रहे, उसके बाद फिर पार्टी का उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया, nitish kumar के सबसे भरोसेमंद, पर अंत में तो दगा दे गए। तो nitish kumar क्या एक और अधिकारी पर फिर से भरोसा कर पा रहे हैं?
देखिए, सवाल यही है, दगा दे गए। अब rcp singh के मुंह से आप सुनेंगे तो बहुत तरह की बातें वो कहते हैं और पब्लिकली भी वो कहते रहे। rcp singh का साफ विरोध था कि nitish kumar आरजेडी के साथ क्यों चले गए और अपने पार्टी के संगठन को उन्होंने पूरे तरीके से नष्ट कर दिया।
हम्म। हम्म।
इनफैक्ट rcp singh ये कहते सुने जाते थे कि जितनी मेहनत से संगठन को खड़ा किया गया था, nitish kumar ने खुद अपने हाथों से बैक टू स्क्वायर उसको जीरो कर दिया।
जी।
rcp singh अच्छे खासे नाराज थे और लगातार आक्रामक भी थे, लेकिन nitish kumar उनसे बहुत नाराज कहे जा रहे हैं। दरअसल बीच में कई पार्टी के एमएलसी द्वारा यह प्रयास भी किया गया कि rcp singh और nitish kumar के बीच में सुलह समझौता हो सके, पर nitish kumar का यह स्वभाव रहा नहीं। nitish kumar जिससे एक बार नाराज हो जाते हैं, जल्दी उनसे उनके साथ सुलह समझौते की कोई गुंजाइश रहती नहीं है। अब आप देखें कि rcp singh बिल्कुल हाशिए पर चले गए, वो बीजेपी में गए और जब से nitish kumar NDA में आए हैं, rcp singh आपको कहीं नजर आ रहे हैं क्या?
जी।
बीजेपी में भी एक्टिव नजर नहीं आ रहे हैं। अब सवाल ये उठता है कि मनीष वर्मा भी उसी तरीके से विश्वस्त हैं, उनके गृह जिले से भी आते हैं, अधिकारी के रूप में भी हैं, जैसा अधिकारी rcp singh थे वो यूपी कैडर से लाए गए थे, ये उड़ीसा कैडर से लाए गए हैं और जाति भी वही है।
जी।
तो इसलिए यह माना जा रहा है कि क्या rcp singh के तरह इनको भी प्रमोट किया जाएगा, क्या rcp singh की तरह ये भी बड़ी भूमिका में नजर आएंगे? क्योंकि आप rcp singh का ग्रोथ देखें तो एक अधिकारी से राष्ट्रीय अध्यक्ष तक पहुंचना और फिर केंद्र में कैबिनेट मिनिस्टर बनना एक बड़ी बात होती है। और यह संभव इसलिए हो पाया था क्योंकि Nitish Kumar के सबसे विश्वस्त माने जाते थे, पार्टी में तमाम चीजों को वो मैनेज भी करते थे।
जी।
लेकिन अब वो तो रहे नहीं, और जो सुलह समझौते की, की कोशिश थी वो आ, कारगर होती दिख नहीं रही है। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि देखिए सबसे बड़ी बात क्या है, बड़ी बात यह है कि rcp singh की जगह मनीष वर्मा को खोज लिया इन्होंने।
हम्म।
अब आप ये समझ लीजिए, और मैंने आपको कहा ना कि यही खूबसूरती Nitish Kumar के पॉलिटिक्स की है कि वो एक एक लाइन समानांतर खींचना जानते हैं, और चूंकि मनीष वर्मा उसी बैकग्राउंड से हैं, उसी जाति से हैं, उसी जिले से हैं जो कि Nitish Kumar का है, तो निश्चित तौर पर यह माना जा रहा है कि क्या उनके उत्तराधिकारी बन सकते हैं, क्योंकि Nitish Kumar का बेटा तो उत्तराधिकारी बन नहीं रहा है।
हम्म। जी। हम्म।
और जो राजनीतिक पंडित हैं उनका कहना है कि चाहे ललन सिंह हो चाहे संजय झा हो, उनकी वो बिरादरी नहीं है जिस जो बिरादरी JDU का कोर वोट बैंक माना जाता है।
जी।
इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि मनीष वर्मा के नाम की चर्चा बहुत जोरों पर है कि मनीष वर्मा ही वो व्यक्ति हैं जो संगठन में औपचारिक तौर पर शामिल होने के बाद काफी ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। Nitish Kumar के सबसे विश्वस्त माने जाते हैं, इसलिए वो आरसीपी के स्टेचर तक पहुंच सकते हैं, और अगर rcp singh के स्टेचर तक पहुंच सकते हैं तो उनके उत्तराधिकारी भी बन सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
आप rcp singh ने जिस जगह पर पहुंच करके गलती की, Nitish Kumar के लाइन को नहीं माना और अलग लाइन पर चलने लगे, जैसा कि Nitish Kumar आरोप लगाते हैं, और उस वजह से उनका राज्यसभा का टेन्योर बढ़ाया नहीं गया और वो मंत्री नहीं रह सके।
हम्म।
तो वो गलती मनीष वर्मा नहीं करेंगे तो निश्चित तौर पर Nitish Kumar के विश्वस्त बने रहेंगे और शिखर तक पहुंच सकते हैं।
हाँ।
इस बात से कौन इनकार कर सकता है?
बिल्कुल, तमाम जो खांचे आपने बताए, चाहे वो जाति वाला हो, चाहे वो एक्सपीरियंस वाला हो, चाहे वो भरोसेमंद वाला हो, उसमें वो फिट बैठते हैं, तो इसलिए उनका नाम सटीक दिखता है। मगर वही जो आपने बात बोली कि उनको संगठन में बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है, तो जब वो दी जाएगी उसके बाद ही इस चीज़ से मुझे लगता है थोड़ा और जनता के बीच मैसेज के लिहाज से क्लैरिटी आएगी कि हाँ, कि वो काबिल हैं या Nitish Kumar उनके लिए ऐसा कुछ सोच रहे हैं। अब चलते हैं दूसरे मुद्दे पर। दूसरा मुद्दा है Anand Mohan, बाहुबली नेता और उनके बेटे विधायक चेतन आनंद। जब राज्यसभा जब पलट पलटा गया मामला, बिहार में सरकार बदली तो इधर आके Nitish Kumar के साथ बैठ गए और उनकी पत्नी लवली आनंद शिवहर से सांसद हैं, मतलब एक तरीके से NDA के साथ है। मगर फिलहाल उनके कुछ बयान ऐसे आए हैं जिससे सवाल खड़े होने लगे हैं कि क्या Anand Mohan किसी और दिशा में देख रहे हैं, क्या कोई और ऑप्शन तलाश रहे हैं, या फिर इसके उनके बयान के पीछे कोई पॉलिटिक्स है। उनका बयान था कि राजपूत किसी का गुलाम नहीं है, यानी कि वो अपनी जाति बिरादरी और उस पर जो अपनी पकड़ बताते हैं उस पर ये अपना होल्ड साबित करने के लिए और दबाव बनाने के लिए कह रहे हैं कि राजपूत किसी का गुलाम नहीं है। कैसे देखा जाए इसको? क्या ये दबाव बनाने की कोशिश है या फिर अगले जो सामने विपक्ष है, विधानसभा चुनाव करीब है, उसको मैसेज देने की कोशिश है? क्या चल रहा है Anand Mohan के दिमाग में?
देखिए, जहां तक Anand Mohan सिंह का सवाल है तो बेहद महत्वाकांक्षी नेता है। अब आप ये देखिए कि JDU में, JDU से वो सांसद का टिकट चाहते थे और किस तरीके से आरजेडी में रहते हुए वो JDU के पक्ष में आए। अगर आप कह लीजिए तो चेतन आनंद रात की, रात में जो सारे विधायक तेजस्वी यादव के घर में रुके हुए थे और चेतन आनंद और तेजस्वी यादव के बीच में क्या बातचीत हुई है वो तो पब्लिक डोमेन में है, सबको साथ क्रिकेट खेल रहे थे और किस तरह की बात कह रहे थे।
हम्म। दो दिन पहले साथ क्रिकेट खेल रहे थे।
फिर रात में पुलिस केस होता है, चेतन आनंद को ढूंढा जाता है, चेतन आनंद बाहर आते हैं, फिर चेतन आनंद पाला बदलते हैं, चेतन आनंद बहुत तरह की बात करते हैं। फिर क्या होता है कि कुछ समय के बाद ही लोकसभा का टिकट उनकी मां को मिल जाता है और शिवहर से वो चुनी जाती है।
हम्म। जी।
शिवहर से चुने जाने के बाद और जिस तरीके से फिर देख लीजिए Anand Mohan सिंह, जो कि पहले बहुत कुछ Nitish Kumar के खिलाफ बोल चुके हैं, अब लालू प्रसाद के खिलाफ भी बोलने लगे।
जी।
ठाकुर का कुआं जो मनोज झा ने सुनाया था उसको लेकर के जो कंट्रोवर्सी हुई और उस कंट्रोवर्सी को लेकर के जिस तरीके से Anand Mohan सिंह ने जहर उगला,
जी। और चेतन आनंद भी ने भी उस मुद्दे को ढाल बनाया था।
और उस मुद्दे को काफी ज्यादा वो किया। लेकिन अब आप देखिए कि Anand Mohan सिंह का जो स्वभाव है उसको हमें समझना पड़ेगा। Anand Mohan सिंह महत्वाकांक्षी हैं। Anand Mohan सिंह का बड़ा साफ ये मानना है कि वो और भी बहुत चीज के हकदार हैं, वो स्वभाव से अपने आप को कम नहीं आंकते हैं। दरअसल ये ऐसा मौका है जिसमें आनंद सिंह एक, Anand Mohan सिंह एक तीर से कई शिकार कर रहे हैं। वो इस बात को समझ रहे हैं कि राजपूत समाज से कोई मंत्री नहीं बना है, तो राजपूत समाज से कोई मंत्री नहीं बना है तो इस तरह की बात करके वो ये दिखना चाहते हैं कि राजपूत के इंटरेस्ट के लिए अगर कोई लड़ना जानता है तो वो Anand Mohan सिंह है। इसलिए Anand Mohan सिंह इस कड़े तेवर में बयान देते हुए नजर आते हैं। दूसरी बात आप ये देखेंगे कि ऐसा करके वो सेल्फ इंटरेस्ट में बात कर रहे हैं, क्योंकि उनको लग रहा है कि इस तरह का दबाव बनाया जाएगा, 2025 के विधानसभा चुनाव को सामने रखा जाएगा और दबाव बना करके कहा जाएगा कि आप राजपूत से किसी को मंत्री नहीं बनाएंगे। दरअसल वो अपनी पत्नी को मंत्री बनाना चाहते हैं, उनको लग रहा है कि ये सही मौका है और अगर उनकी पत्नी को मंत्री नहीं बनाया गया तो 2025 में अंजाम बुरा हो सकता है।
जी। हम्म।
और देखिए जिस अंदाज में वो कह रहे हैं कि ये समाज किसी का गुलाम नहीं है। उसका मतलब आप समझ लीजिए कि ये उनको राइट टाइम लग रहा है कि 2025 से पहले लोहा गर्म है, इस पे जब तक हथौड़ा नहीं मारा जाएगा तब तक लोगों को समझ में नहीं आएगा कि जरूरत क्या है, मतलब क्या है।
जी।
और दरअसल इस मौके को पूरे तरीके से अपने पक्ष में भुनाना चाहते हैं Anand Mohan सिंह।
हम्म।
और यही आप जान लीजिए कि एक अच्छे बेहतरीन पॉलिटिशियन का मतलब होता है कि वो मौके पर चौका मारना बहुत अच्छे तरीके से जानता है।
जी।
ऐसा करके Anand Mohan सिंह दो चीज साबित करना चाह रहे हैं। एक तो ये कि पूरे बिहार के राजपूत समाज के इंटरेस्ट के लिए Anand Mohan सिंह आगे बढ़ करके बोल रहे हैं, ये पूरा मैसेज राजपूत समाज में जाएगा और इसलिए Anand Mohan सिंह इस तरह की बात कर रहे हैं।
जी।
पर ये दिखा रहे हैं राजपूत समाज पर उस उनका इंटरेस्ट अपनी पत्नी को मंत्री बनाने को लेकर के, इसलिए वो 2025 का विधानसभा चुनाव का डर दिखा रहे हैं NDA को कि अगर आप मंत्री नहीं बनाए तो 2025 में मत कहिएगा आपके साथ क्या बुरा होगा।
हम्म, जी। हम्म।
तो समझ लीजिए कि उनको यह समझ में आ रहा है कि 2025 के विधानसभा का डर दिखा करके यह सही मौका है कि वो अपनी पत्नी को मंत्री बना सके। इसलिए Anand Mohan सिंह के तेवर साफ तौर पर आप कड़े देख सकते हैं और Anand Mohan सिंह का शुरू से ही अंदाज इस तरह का रहा है, वो जिस तरीके से बात कर सक करते हैं, क्योंकि ये मत भूलिए कि जब JDU और आरजेडी की सरकार थी और एक अलग नियम बना करके उनको बाहर निकाला गया और उनके साथ 25 कैदी बाहर आए, तो Anand Mohan सिंह अमित शाह और प्रधानमंत्री मोदी के लिए क्या बोलते थे, गुजरात के दो लोगों के बारे में किस तरह का बयान देते थे और खुलेआम इस तरह का बयान देते थे, जिसको लेकर के बीजेपी वालों को बड़ी मिर्ची लगती थी।
हम्म। जेल से। हम्म। जी।
लेकिन आप देखिए कि बीजेपी वालों को यह लग रहा था कि उनके खिलाफ अगर कड़ा प्रहार किया गया तो राजपूत मतदाता बीजेपी को वोट करते हैं तो बीजेपी को ज्यादा नुकसान हो सकता था, इसलिए एहतियातन बीजेपी के तरफ से रिबटल उस तरह का नहीं दिया गया जैसा कि बीजेपी उनको दे सकती थी।
जी।
बीजेपी उससे बचती रही। बाद में देखिए कि क्या हुआ कि वो आरजेडी में प्रयासरत दिखे, कई बार उन्होंने प्रयास प्रयास किया लालू प्रसाद से मिलने का, तेजस्वी यादव को समझाने का, लेकिन उसमें वो कामयाब नहीं हो पाए।
जी।
फिर उन्होंने क्या किया कि पाला बदल लिया, JDU में चले गए, शिवहर से टिकट भी मिल गया, शिवहर से उनकी पत्नी जीत भी गई। अब वो अपनी पत्नी को मंत्री बनाना चाह रहे हैं।
जी।
चूंकि दो मंत्री बन पाए हैं JDU के कोटे से, एक केंद्र में ललन सिंह बन पाए हैं कैबिनेट मिनिस्टर और दूसरे मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो है वो रामनाथ ठाकुर बने।
जी।
इसलिए Anand Mohan सिंह को लग रहा है कि ये सही मौका है, इस सही मौके पर अटैक किया जाए, राजपूत समाज की भावनाओं से अवगत कराया जाए, राजपूत समाज के बीच में भी अपने आप को पूरे तरीके से कंसोलिडेट किया जाए, उनके बीच ये जताया जा सके कि राजपूत के इंटरेस्ट के लिए अगर कोई मुखर होकर के बोलता है, पार्टी लाइन से हट करके भी, गठबंधन की लाइन से हट करके भी, तो वो Anand Mohan सिंह है।
जी।
और इसीलिए Anand Mohan सिंह कल इस तरीके से बोलते हुए सुने गए। मतलब उनका बहुत साफ था कि उनकी पत्नी को मंत्री क्यों नहीं बनाया जा रहा है, उनकी पत्नी को मंत्री बनाया जाएगा तो राजपूत का इंटरेस्ट भी सधेगा और साथ ही साथ 2025 के विधानसभा चुनाव में राजपूत समाज खुल करके NDA के पक्ष में वोट कर सकेगा।
बिल्कुल, एक तीर से एक बयान से कई निशाने उन्होंने <laughs> साथ दिए हैं कि पत्नी के मंत्री बनाने के लेकर दबाव दबाव भी बना दिया है, राजपूतों के बीच एक मैसेज भी दे दिया है कि आपकी बात हम कर रहे हैं, और आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर अपने आप को नेता साबित करने का मौका भी तैयार कर दिया और साथ ही साथ विपक्ष को भी संदेश दे दिया कि इधर बात नहीं बनेगी तो देखा जाएगा। तो यही है बिहार की राजनीति, हर दिन बदलती है, हर दिन नई नई ऊर्जा के साथ सामने आती है और जो जो पंकज जी अंदर खाने से खबरें लेके आते हैं आप तक हम ऐसे ही पहुंचाते रहेंगे। आप देखते रहिए TV9 Bihar Jharkhand. शुक्रिया।